पर चापा पड़े आएगा क्योंकि आप उनको अपना पापा नहीं समझ रहे हैं नरेंदर मोदी जी बिना परिवार के हो करके पूरे देश के बाप बनना चाहते हैं नजायज बाप जालिम बाप जो बच्चों को पढ़ाने नहीं देना नहीं चाहते हैं जो बच्चों को खुशाहाल नहीं देखना चाहते हैं वो लगता है कि जैसे पडोसी के बाप हैं और अपने देखियो नरेंदर मोदी जी के तीन डो बच्चे हैं आप नहीं जानते हों जब सून लिगे हैं हम जब रोजगार का सवाल पूछ रहे हैं बहन बेटियों का सवाल जब पूछ रहे हैं मांगी सिक्षा पर सवाल पूछ रहे हैं तो हम देश के गद्दार हो गए हम गलत कहें तो मैं नरेंदर मोदी जी की तरह जूटा नहीं हूँ हमको बोला लिजिएगा किसी चौरा है पर पचाच जूटा मार लिजिएगा बड़े सांसे हम जूटा जूटा खाएंगे उपिव विधान सभा चुनाओ नजदीक है और उपिव विधान सभा चुनाओ को देखते हुए हम अभी बनारस में पहुचे हैं यहां पर बनारस के चर्चित सक्स को आपने सुना होगा बनारस वाले मिसरा जी वही हमारे साथ हैं हम उनसे बात करेंगे बनारस में मोदी का संसदिय छेत्र है और क्या काम हुआ है पिछले 5-6 सालों में और योगी के पिछले 5 सालों में क्योंकि योगी अब चुनाओं को लेकर के योगी और मोदी बनारस में अपने संसदिय छेत्र में आने लगे हैं और क्या कहते हैं आपके किस तरीके से पिछले 5 सालों में योगी क राज में काम हुआ है यापर नरंदर मोदी जी हम हिंदुओं के मन मानसिक्ता पर इतना बड़ा कुठारा घात और हमला करते हैं और उसी गली में जहां हरहर महा देव बस्ता का नारा लगता है वहीं वह हरहर मोदी का नारा लगवाते हैं यह तो उनकी ट्रेजडी है दूसरी बात मैं आप से अन पॉलिट बताईए आप नरेंदर मोदी जी को भारत का प्रधान मंतरी होते हुए कभी आपने देखा है मैंने तो नहीं देखा है मैंने नरेंदर मोदी जी को भाजपा का प्रधान मंतरी होते हुए देखा है आप देखिए न प्रधान मंतरी जी को वो कभी भी देश की भावनाओं के स कभी कोई काम नहीं करते वे नजर आते हैं वो अनलिम्टेड रेट बढ़ाने वाले एक ऐसी मसीन है जो हम बानारसियों को और हम हिंदुस्तानियों को मौत के कागार पर ले जा रही है इस सवाल को जब हम लोग बानारस के सडकों पर नरेंद्र मोधी जी से रूबरू होना च जी जिए आप कैद करते हैं पुलिस लगाते हैं अभी हमने देखा था आप को भी जेल में डाला गया था क्या मतलब क्यों डरती है सरकार क्या आप लोगोंसे या दीखे नरेंदर मोधी जी और पूरी भारती जनता पार्टी कायर और दर्पोख हैं हम इस बात को लगा। अगर प्रबात जी आप पत्रकार हैं अगर एक बात बताईये चोर के डाड़ी में तिनका अगर नरेंदर मोधी जी पूरी तरीके से स्वक्ष होते उनका विचार स्वक्ष होता आम भारतिये लोगों के प्रती उनके दिल में इज्जत होता तो क्यों डर है विपक्षियों का कभी आपने उनको देखा है कि विपक्षियों को बैठा करके उनके भी सवाल को सुने नेता है वो प्रधान मंतरी है लेकिन कायर भाजपाईयों की तरह डरते हुए फिरते नजर आते हैं हज्जारों हज्जार पुलीस बनारस के सडकों पे लगाई जाती है सिर्फ इसलिए कि कहीं बनारस वाले मिसराजी ये सवाल उनसे न पूछ लें कि ये बताओ दो करोर नौकरी कहां है हमको आप बताओ पत्रकार महोदे जो एजेंडा जो मुद्दा नरेंद्र मोदी जी और भारती जनता पार्टी सन 2014 में लेके आई थी और हम बनारसी और हम पूरे हिंदुस्तानी नौजवान जो है हर हर मोदी का नारा लगा करके उन तमाम राजनेतिक दल के सच्चाईयों को पैरो तले कुचल करके गद्दारी भरे लाजे में भारती जनता पार्टी का साथ देते हैं जो भी मुद्दे हैं जैसे का सुन लीजिए दो करोर नौकरी हम लाएंगे आज आप उत्तर परदेश के अंदर हैं नौजवानों के बीच में जाए और पूछिए कि योगी बाबा से जब रोजगार के सवाल पर नौजवान जब उनसे आमना सामना करता है तो उत्तर परदेश के बिधान सभा के बाहर उनको लाठियों से पीटा जाता है और फर्जी मुकद में लगा दिये जाते हैं जेल हमको भी भेजा जाता है आप पूछिए कि बहन बेटियों की इज्जत के लिए वो सोधा एक्ट लाय थे योगी बाबा मोदी जी भी बड़ा चाती पीट करके पीट तप तपा रहे थे कि योगी बाबा सेर है उत्तर परदेश में बलातकार का रेपोदर उठा के देख लिजिए पत्रकार जी अगर हम गलत कहें तो मैं नरेंदर मोदी जी की तरह जूटा नहीं हूँ हमको बोला लिजिएगा किसी चौरा है पर पचात जूटा मार लिजिएगा बड़े साम से हम जूटा जूटा खाएंगे अभी हम देख रहे थे आपका परिचे देख रहे थे तो उसमें आज तक ने लिखा है कि हरीश मिस्रा आग उगलते रखते हैं योगी मोदी के खिलाब क्या आपका काम है या आग उगलना जिसरिफ योगी मोदी अमिस्सा के खिलाब मुर्दों को जला दिया जाता है एक बात जानते हैं हिंदू धरम में जब आदमी मर जाता है तो उसका अंतिम संसकार जो है चिता पर लगा के लकडियों का चिता लगा के जला दिया जाता है मोक्ष दिया जाता है हरीज मिसरा जब जो है वाजीब सवाल का अगनी उगलता है तो यह राजनेतिक मुर्दे जो भारती जनता पार्टी में मिनिस्टर बने हुए हैं उनकी मुर्दा जल जाए उनकी चिता लग जाती है इसलिए उनको लगता है हम आग बता रहे हैं पत्रका पूछ रहे हैं बहन बेटियों का सवाल जब पूछ रहे हैं मांगी सिख्षा पर सवाल पूछ रहे हैं तो हम देश के गद्दार हो गए C.A.N.R.C. को ले करके उआये और देश के अंदर बटवारा और हिंसा और दंगा आपने देखा आप जलते हुए भारत को देखना चाहते हैं मैं तो नहीं चाहता हूँ कि मेरा भारत भटकता हुआ भारत हो मैं तो चमकता हुआ भारत का कल्बना करता हूँ नरेंदर मोदी जी इस देश के अगर नेता हैं तो इस देश के नागरिकों की बात सुनेंगे की नहीं सुनेंगे अगर इस देश के वो नेता नहीं हैं खाली भाजपा आरेसेस के वो प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं तो आप उनसे कह दीजिए कि वही आरेसस के नागबूर काराले में बहिट करके भाचर दिया करें कहानी किस्टा सुनाते हैं मन की बात में यही अत्तवार को अत्तवार यानि रभीवार को बनार्थी भाचा में अत्तवार बोला जाता है बड़ा सुब दिन होता है उस पत्रकार जी उनका जमीन पर दिखाई दिया है आप बता दीजिए हमको गिना दीजिए और साब सफाई प्लेटफर्म तमाम तरीके गिना रहे हैं चीज़ों को आप बनारथ में कर दिन से आये हैं पत्रकार दूतीन दिन से तो आए होंगे और हमको यह उमीद है कि आप अपने खुली आखों से बनारथ की सुक्षता अभियान देख रहे होंगे अब आप से अगर हम ही पूझ दे कि आपको दस में से कितना रंकिंग देना होगा बनारथ को तो आप ढर के मारे इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि आपके चैनल पे चापा पड़ जाएगा क्योंकि आप उनको अपना पापा नहीं समझ रहे हैं नरेंदर मोदी जी बिना परिवार के हो करके पूरे देश के बाप बनना चाहते हैं नजायज बाप जालिम बाप जो बच्चों को पढ़ाने नहीं देना नहीं चाहते हैं जो बच्चों को खुसाहाल नहीं देखना चाहते हैं वो लगता है कि जैसे पडोसी के बाप हैं और अपने देखियो नरेंदर मोदी जी के तीन टो बच्चे हैं आप नहीं जानते होंगे हम सुन लीजिए बड़का बेटवा का नाम है उनका अमबानी परिवार छोटका बेटवा का नाम है उनके अडानी परिवार अतिसर का बेटा बड़ा लाजवाब है उनका बेटे का नाम है जैसा इतीन जनेवदे नरेंदर प्रवाज़ाटी जी इंसानियत की हत्या करके भाजपाई केमे से जो है देश को कंगाल लूटना चाहते हैं। कि हिंदू पर कईसे प्राहर कर दिये क्योंकि ये हिंदू के लोग हैं। करंप जी उनके बढ़के भाईया हैं। और नरिंदर मोदी जी हम लोगों के जो है प्रधार मंतरी हैं। हम आपको बता रहे हैं। कोरोना काल का रिपोर्टिंग आप भी किये होंगे। चाहे दिल्ली किये चाहे बंबई चाहे बंगाल चाहे उत्तर परदेश। करोना काल में लासों का ढेर आपने देखा कि नहीं देखा। मत बोलिये नहीं तो आपके उपर छापा पड़ेगा। हमको बोलने दीजिये हमको जेल जाना है। मैं खिसियाया हुआ बनारसी आदमी हूँ। मेरे बच्चों का जब दूद नहीं मैं जुगाड कर पाता हूँ। तो मैं ललकार के गरी आता हूँ। क्योंकि मेरे पास बच्चे हैं और वो मुझे पापा कहते हैं। जब कोई छोटी बच्ची जो है मधूर स्वर में आपको पापा कहेगी तो आपकी जिम्मेदारियों का बोध हो जाएगा। नरेंदर मोदी जी के पास बच्चे नहीं हैं। इसलिए वो बच्चों के भावनाओं को परिवार के भावनाओं को नहीं समझ पाते हैं। दिया जाएगा। जान की सुरक्चा किये रहिए उत्तर परदेश की सत्ता बदलने वाली है। बाइस के बाद आईएगा तब आराम से सत्ता का बिरोत करिएगा। फिलाल अभी योगी योगी करिए। हाँ बोलिए। योगी जी ने बहुत बढ़िया काम किया है। इसलिए बिधाय की साय लड़ने जा रहा है। कवन बढ़िया काम कियें तहीं आप बताइए हमारा कान बढ़ा तरस रहा। योगी ने बहुत अच्छा काम किया है। मोदी और योगी जी की बात को मानते हैं कहा। जब आपने देखा कि संसद में जो आदमी कर आई की आक्सीजन से कोई नहीं मरा है। तो उस आदमी की बात आप मानेंगे। हम अगर आप से कह दे कि हम एवरेस्ट के पहले चड़ने वाले भारति हैं मानेंगे हम अगर आपको कह दे कि मैं बादलों को नीचे तारा लाकरके अपने پतनी के कदमों में रखता हूँ मानेंगे। पानेंगे इकाप पागलपंती वाली बात कर रहे हैं। बनारस को इतना गुंगा और गुलाम समझ लिये हैं भारती जन्ता पार्टी के लोग। कि नई हुआ नोडबंदी के बाद पुलवामा हुआ कि नई हुआ यो मोदी जी का दे रहे हैं कि बानारास वाले मिश्रा जी हमारे भगवान है तो आप हमको माला पूल दूद चड़ाएंगे पत्रकार अरे तोड़ा अंद भक्ती से दूर हो ये स्वविवेक के साथ का पसीना का पैसा लगा है पढ़ाई में उसकी तो लाज रखिये गलत को गलत कहिए सही को सही कहिए क्रिसी कानून को ले करके आठ महिना से आपके अखिये के समनमा वहीं दिल्लिये के रोडवा पर बैटे हुए हैं किसान